Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूं class 11th के जो ग्रामर का आपका टॉपिक चल रहा है इतने दिनों से, which is modals, modal verbs या modals भी जिसको हम कहते हैं, उसी को आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं। एंड आज हम स्टार्ट करेंगे modal verbs will, would and ought to. ये तीन तरीके के जो modal verbs हैं आज वो हम कवर करने वाले हैं हमारे आज के वीडियो में। मेरे इस वीडियो से पहले ऑलरेडी मैं टू वीडियोस आपको दे चुकी हूँ मॉडल्स के ऊपर ही, जो कि पहला था इंट्रोडक्शन ऑफ मॉडल्स, जिसमें मॉडल्स के बारे में हमने डिटेल पूरी इसमें एक्सप्लेन किया हुआ है। मैंने आपको पूरा कॉन्सेप्ट कि मॉडल्स क्या होता है, मोडालिटीज़ क्या होती हैं एंड रूल्स क्या होते हैं modal verbs को लेकर। फिर उसके बाद मैंने एक ऑलरेडी आपको एक वीडियो दे दिया है modal verbs can, could, may, might, shall, should के ऊपर, एंड उनके सारे रूल्स हमने डिटेल में डिस्कस किए हुए हैं। एंड आज फाइनली हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं modal verbs will, would and ought to. मेरे इस वीडियो के बाद मैं एक सॉल्ड एक्सरसाइज का वीडियो आप सबके साथ करने वाली हूँ, जिसमें हमारे सारे modal verbs इन सारे जो रूल्स हैं modal verbs के, उनसे रिलेटेड जो एक्सरसाइजेज होती हैं वो हम सॉल्व करेंगे। तो मेरे इस वीडियो के बाद सॉल्व एक्सरसाइजेज का जो वीडियो है वो देखना आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है। And now let's begin with our modal verb will. Modal verbs में कई सारे होते हैं, जिसमें से आज हम पढ़ने वाले हैं will. तो will क्या होता है, सबसे पहले स्ट्रक्चर ऑफ सेंटेंसेस देख लेते हैं कि हर एक एक सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता कैसे और उस सेंटेंस के स्ट्रक्चर में मॉडल वर्ब कहाँ बैठेगा। तो तीन तरीके के सेंटेंस होते हैं, एक होता है पॉजिटिव, एक होता है नेगेटिव और एक होता है इंटेरोगेटिव। हर सेंटेंस में सबसे पहले आता है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट यानी जिस भी चीज़ के बारे में बात हो रही है। फिर उसके बाद आएगा आपका मॉडल वर्ब। यहाँ मॉडल वर्ब will की बात हो रही है इसलिए यहाँ पर will आएगा। एंड उसके बाद आता है आपका एक्शन वर्ब, और एक्शन वर्ब भी आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही आएगा। वर्ब का फर्स्ट फॉर्म क्या होता है, तीन वर्ब के फॉर्म्स होते हैं, V one, V two and V three, यानी तीन तरीके के फॉर्म्स हमने पढ़े थे। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने बोला ईट, एट, ईटन, यानी जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, यानी जो ओरिजिनली जैसा वर्ड एग्जिस्ट करता है, जिसको हम बेस फॉर्म ऑफ वर्ब भी कहते हैं, वो होता है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। और यहाँ पर है ईट, तो ईट एक ऐसा वर्ड है जो ओरिजिनली ऐसा ही एग्जिस्ट करता है, तो ये आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है। फिर भले बाद में आप उसको एट बना दो, ईटन बना दो या ईटिंग I N G लगा दो, उसमें कुछ भी कर दो डिपेंडिंग अपॉन द सेंटेंस, लेकिन ये आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है। अगर मैंने बोल दिया स्विम, अब अगर मैंने बोल दिया टीच, अगर मैंने बोल दिया सिंग, तो ये ओरिजिनल वर्ड्स हैं। ये जो ओरिजिनल वर्ब्स हैं, वर्ड्स हैं, ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होते हैं। तो हमें वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही जो होता है वो क्या करना है, वो यूज़ करना रहता है। तो ये पूरे वर्ब के फर्स्ट फॉर्म है। और फिर आएगा आपका ऑब्जेक्ट। अब ऑब्जेक्ट क्या होता है, सेंटेंस में जिस चीज़ के ऊपर वर्ब काम कर रहा है वो ऑब्जेक्ट होता है। यानी सेंटेंस में आगे कुछ भी आ जाए, ऑब्जेक्ट आ जाए, अदर वर्ड्स आ जाए, या कभी कभी सेंटेंस में ऑब्जेक्ट नहीं भी होता है तो भी चलेगा, लेकिन इतना होना इंपॉर्टेंट है कि सब्जेक्ट हो आपका मॉडल वर्ब और उसके बाद आएगा आपका क्या, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। फिर बात करते हैं नेगेटिव सेंटेंसेस की। नेगेटिव सेंटेंसेस वो होते हैं जिसमें लग जाता है नॉट। तो सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट, फिर आएगा आपका मॉडल वर्ब, फिर लग जाएगा नॉट, फिर आएगा आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म एंड देन आएगा आपका ऑब्जेक्ट। ओके, अब जो will है, will को हम कभी कभी कहते हैं वोंट। तो अगर कहीं कहीं पर अगर ये इस तरीके से आपका will not आ जाता है और तो वो भी सही है, और will not की जगह अगर इस तरीके से आ जाए वोंट तो भी सही है, यानी will not को हम वोंट भी लिखते हैं, will not को विलेंट नहीं लिख देंगे हम, will not को वोंट लिख देंगे। तो अगर वोंट लिखा है तो भी सही है, इसका मतलब will not ही होता है। फिर बात करते हैं इंटरोगेटिव सेंटेंसेस की, यानी वो सेंटेंस जिसमें क्वेश्चंस की बात हो रही है, यानी जिसमें हम सवाल पूछते हैं जिसके लास्ट में क्वेश्चन मार्क कंपलसरीली आता है। तो उसमें क्या होता है इंटरोगेटिव सेंटेंसेस में, जो मॉडल वर्ब होता है वो सब्जेक्ट के पहले शिफ्ट हो जाता है, यानी पहले सब्जेक्ट आ रहा था फिर मॉडल वर्ब आ रहा था ना, लेकिन इंटरोगेटिव सेंटेंस में पहले यहाँ पर मॉडल वर्ब आएगा, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म एंड देन आएगा ऑब्जेक्ट एंड लास्ट में क्वेश्चन मार्क कंपलसरीली, क्योंकि एक इंटरोगेटिव यानी क्वेश्चन वाला सेंटेंस है। तो क्वेश्चन मार्क अगर नहीं लगाओगे तो मार्क्स आपके डिडक्ट होंगे। तो ये रहे तीन तरीके के आपके सेंटेंस, ये सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है और कैसे सेंटेंसेस में modal verbs कहाँ बैठते हैं वो सब हम यहाँ पर देख चुके हैं। अब बात करते हैं कि मॉडल वर्ब will, जो हमारा मॉडल वर्ब will है उसके बारे में कि मॉडल वर्ब will कहाँ कहाँ लगता है। तो यहाँ देखते हैं, will is used for future actions. अब will जो है ना, हमेशा जब भी हम फ्यूचर एक्शंस की बात करते हैं, जब भी आप फ्यूचर एक्शंस की बात करोगे तब तब हमेशा क्या लगेगा, will. शैल और will, ये दोनों चीज़ें हमेशा हम फ्यूचर के लिए लगाते हैं and as a modal verb, यानी will के यहाँ पर दो काम है। पहला, जब भी फ्यूचर की बात होएगी यानी भविष्य काल की बात होएगी तब will लगाया जाएगा, और जब और वो एक मॉडल वर्ब की तरह भी काम करता है, यानी हर बार will लगे और वहाँ पे फ्यूचर टेंस की बात हो ज़रूरी नहीं, कभी कभी वो एक मॉडल वर्ब की बात करता है। बेसिकली फ्यूचर एक्शंस के लिए आप मान ही लो कि will ही है। अब will क्या क्या एक्सप्रेस करता है, will हमारे साथ एक्सप्रेस करता है वॉलंटरी एक्शंस, यानी जब आप अपनी, इसको हम विलिंगनेस भी कह सकते हैं, इसको हम विलिंगनेस भी कहते हैं, यानी जब आप अपनी विलिंगनेस से यानी अपनी will से, अपनी मर्जी से कोई काम करते हो, कोई वॉलंटरी एक्शन करते हो, यानी कोई भी ऐसा एक्शन, कोई भी ऐसा काम जिसमें आपकी खुद की मर्जी शामिल है, तब हम वहाँ पर लगाते हैं will. फॉर एग्जाम्पल, आपकी मदर ने बोला कि मेरी मदद कर दोगी क्या, तो आपने बोला I will help you mamma, I will help you, यानी आप अपनी मर्जी से उनसे बोल रहे हो कि हाँ ठीक है मैं आपकी मदद कर दूंगी। तो जब आप अपनी मर्जी से कोई चीज़ करते हो, एक्शन करते हो और आप वो करते ही हो वो काम, तो आप वहाँ पर लगाते हो will.
प्रिडिक्शंस, जब आप फ्यूचर को लेके कोई चीज़ प्रिडिक्ट करते हो, किसी चीज़ का अनुमान लगाते हो, तो वहाँ पर हमेशा will आता है। फिर बात करते हैं प्रॉमिस। जब हम किसी से पक्का वाला प्रॉमिस करते हैं कि I will never forget you, मैं तुम्हें कभी नहीं भूलूंगा, तो तुमने पक्का वाला आपने प्रॉमिस कर दिया कि भाई मैं तुम्हें कभी नहीं भूलूंगा, तो वहाँ पर उस केस में हमेशा हम will लगाते हैं। फिर बात करते हैं हम इनफॉर्मल रिक्वेस्ट्स की। अब इनफॉर्मल क्या होता है? इनफॉर्मल हमने पिछले वाले वीडियो में भी डिस्कस किया है कि जब हम हमारे फ्रेंड्स से बात करते हैं, जब हमारे रिलेटिव से बात करते हैं, या जो हमारे क्लोज वन जैसे मदर फादर ब्रदर सिस्टर, हमारा कोई भी कज़न या कोई भी ग्रैंड फादर ग्रैंड मदर, घर का जो आपका फैमिली मेम्बर जो आपके अपने ही होते हैं, जिनसे आप इनफॉर्मली बात कर लेते हो, अरे ये काम कर दे यार, अरे ये काम कर देगी क्या, है ना। तो जब भी हम इनफॉर्मली किसी से रिक्वेस्ट करते हैं कि will you bring me a glass of water, कि आपने किसी से ऐसी इनफॉर्मली बोल दिया जहाँ पे रिस्पेक्ट कम शामिल है क्योंकि दोस्त यारी हैं आपके, है ना, तो तब वहाँ पर हमेशा क्या लगता है, will. फिर बात आती है इनफॉर्मल ऑफर की। अगेन इनफॉर्मल यानी फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, क्लोज वंस, यानी कि मदर फादर, इन सब की बात हो रही है। जब आप इन लोगों को कुछ ऑफर करते हो इनफॉर्मली, कोई भी चीज़ ऑफर करते हो, कोई हेल्प ऑफर करते हो, तब वहाँ पर लगता है will. फिर बात आती है थ्रेट की, यानी जब आप किसी को धमकी दे रहे हो, जब आप किसी को धमकी दे रहे हो कि you will have to do this otherwise I will send you to the jail, अगर आपने ऐसा नहीं किया तो तुमको मैं जेल भेज दूंगी, तो यहाँ इन केसेस में क्या लगता है, will. फिर बात करते हैं हम कमांड्स की। कमांड यानी जब हम किसी को कोई आदेश दे रहे हैं, कोई ऑर्डर दे रहे हैं, you will have to do this, you will be entering that gate right now, मतलब आपने आदेश दिया कि अभी अभी उस दरवाजे में तुम्हें घुसना पड़ेगा, तुम्हें जाना ही पड़ेगा, तुम्हें काम करना ही पड़ेगा, तो ये आपका एक कमांड है, ये कोई आदेश है। तो इन केसेस में हर जगह क्या लगता है, will. अब हम हर एक कंडीशन को डिटेल में देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं वॉलंटरी एक्शंस, जिसको हम वॉलंटरी डिसीजंस भी कहते हैं, कि जब आप अपनी से अपनी मर्जी से कोई काम करते हो या अपनी मर्जी से कोई डिसीजन, कोई फैसला लेते हो। तो will is used to indicate instant actions और डिसीजंस। अब इंस्टेंट का मतलब क्या होता है, तुरंत, उसी वक्त, यानी उसी वक्त जब आपने कोई एक्शन लिया या आपने कोई डिसीजन लिया कि बस अभी तो बस मैं ये काम करूँगा या करूँगी, तब हम लगाते हैं will. For example, we will clean the house, we will clean the house, यानी इंस्टेंट अभी अभी आपने देखा घर बहुत गंदा पड़ा है, दोनों भाई बहन ने मिलकर बोल दिया we will clean the house, चल भैया जल्दी काम पे लग जाते हैं, काम हमें करना है, घर पूरा साफ करना है। तो इंस्टेंट जब आप कोई काम करते हो या कोई डिसीजन लेते हो तो वहाँ पे क्या लग जाता है, will. यहाँ पे आपको दिख ही रहा है, ये रहा सब्जेक्ट, ये रहा आपका मॉडल वर्ब और ये रहा क्लीन यानी कि आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और ये रहा आपका ऑब्जेक्ट। कभी कभी किसी सेंटेंस में ऑब्जेक्ट नहीं होता, यहीं पर ही आपका वर्ब के फर्स्ट फॉर्म पर आके आपका सेंटेंस खत्म होता है तो भी चल जाएगा, depending upon the sentence. I will stand in the election. अब कोई बंदा है, उसने इंस्टेंटली यानी तुरंत ही उसने एकदम डिसाइड लिया, डिसीजन लिया कि I will stand in the election, यानी कि मैं तो चुनाव में हिस्सा लूंगा, इलेक्शन में पार्ट पार्टिसिपेट करूंगा, यानी कि मैं एज अ कैंडिडेट खड़ा होऊंगा, तो I will stand in the election. तो ये एक इंस्टेंट एक्शन था, इंस्टेंट डिसीजन था और यहाँ पर भी क्या लगेगा, will.
नेक्स्ट कंडीशन की बात करते हैं जो है प्रिडिक्शंस, यानी जब आप कोई चीज़ की प्रिडिक्शंस करते हो, यानी कोई फ्यूचर के लिए कोई अनुमान लगाते हो कि हाँ ऐसा हो सकता है, तो आप will use करते हो। For example, it will rain tomorrow. अब आपको नहीं पता कि कल बारिश होगी कि नहीं होगी, लेकिन क्योंकि मौसम आप देख रहे हो कि बादल छाए हुए हैं, काले बादल आसमान में, तो आपने एक प्रिडिक्शन लगा दिया कि इट will rain tomorrow, कि कल बारिश होगी। तो जब आप फ्यूचर के लिए कोई प्रिडिक्शन लगाते हो, कोई अनुमान लगाते हो, तो वहाँ पर आता है will. और फ्यूचर हमें दिख ही रहा है कि टुमारो यानी कल की बात हो रही है, तो यानी यहाँ पर किसकी बात आ रही है, फ्यूचर की। Okay, next example, she will not attend the party. भाई वो लड़की पार्टी अटेंड नहीं करेगी, आपने अनुमान लगा दिया कि उसका इतना मूड ख़राब है या उसके पास एक अच्छी कोई ड्रेस ही नहीं है, इसलिए मुझे नहीं लगता कि वो पार्टी अटेंड करेगी, तो she will not attend the party. आपने प्रिडिक्ट कर लिया कि वो पार्टी अटेंड नहीं करेगी। अभी पार्टी अटेंड करना ना करना तो बात की बात है, फ्यूचर की बात है, लेकिन अभी आपने प्रिडिक्ट कर लिया पहले से ही कि नहीं वो अटेंड नहीं करेगी, तो यहाँ पे आपने क्या लगा दिया, will. नेक्स्ट है promise. Will is use to make promise. जब हम किसी से पक्का वाला प्रॉमिस करते हैं, पक्का वाला पिंकी पिंकी प्रॉमिस करते हैं, तो वहां पर क्या लग जाता है, वहां पर लग जाता है will, यानी जब हम किसी से वादा करते हैं। For example, I will call you daily, मैं पक्का तुम्हें डेली कॉल करूंगा, I will call you daily, तो यहाँ पर मैं क्या लगा दूंगी, will. They will never lie to us, वो लोग हमसे कभी झूठ नहीं बोलेंगे। ये प्रॉमिस करा है हमने कि वो लोग हमसे कभी झूठ नहीं बोलेंगे, तो यहाँ पर क्या है, प्रॉमिस है, इसलिए क्या लगा दिया मैंने, will. ठीक है, नेक्स्ट कंडीशन देखते हैं, इनफॉर्मल ऑफर। जब इनफॉर्मल यानी कि जब हम हमारे फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, हमारे क्लोज वंस यानी mother, father, brother, sister, cousin, grandfather, grandmother, चाचा चाची, मामा मामी, ताऊ, सबकी बात हो रही है यहाँ पे। जब हम इनफॉर्मली किसी को कोई चीज़ ऑफर करते हैं, यहाँ पे भी लिखा हुआ है इनफॉर्मली ऑफर करना यानी कोई मदद देना या कोई भी चीज़ खाने पीने की चीज़ आप ऑफर कर रहे हो, तो for example, will you join us for dinner, तो आपने उनको ऑफर किया कि will you join us for dinner, हम लोग डिनर करने जा रहे हैं बढ़िया फाइव स्टार होटल में, क्या हमें ज्वाइन करोगे? तो आपने ऑफर किया कि बढ़िया खाना खाने जा रहे हैं, चलोगे साथ में, तो यहाँ पर मैंने क्या लगा दिया, will. और क्योंकि ये एक इंटेरोगेटिव सेंटेंस है तो आपको लास्ट में यहाँ पर क्वेश्चन मार्क दिखेगा, और क्योंकि ये एक इंटेरोगेटिव सेंटेंस है तो पहले आपको मॉडल वर्ब दिखेगा, फिर यू आपको एज अ सब्जेक्ट दिखेगा, और ज्वाइन आपका ये रहा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, और आगे आपका क्या आ गया, ऑब्जेक्ट या अदर वर्ड्स, कुछ भी जो भी आप बोलो। Next, will you play the song again, आपने ये इनफॉर्मली उनको ऑफर किया है कि will you play the song again, क्या आप फिर से ये गाना बजा दोगे, ये एक ऑफर किया है आपने, एक और बार गाना बजाने के लिए फरमाइश की है आपने, तो यहाँ पर अगेन क्या आ गया, will आ गया, और यहाँ पर अगेन इंटरोगेटिव सेंटेंस है, इसलिए आपको लास्ट में क्वेश्चन मार्क दिख रहा है। नेक्स्ट कंडीशन देखते हैं, इनफॉर्मल रिक्वेस्ट। जब आप इनफॉर्मली अगेन अपने family members and close ones and friends को जब आप किसी चीज़ की रिक्वेस्ट कर रहे हो, यानी किसी चीज़ के लिए उनको बोल रहे हो प्लीज़, है ना, वो वाले इनफॉर्मली, तो इसलिए हम वहाँ पे क्या लगाते हैं, will use करते हैं। जब आप किसी को कोई रिक्वेस्ट करते हो किसी चीज़ के लिए इनफॉर्मली, तो वहाँ पे लगता है will.
एग्जाम्पल देखते हैं, will he talk politely with her. तो इनफॉर्मली बोले will he talk politely with her, भाई वो अपनी बहन के साथ अच्छे से बात करेगा, पोलाइटली प्यार से बात करेगा, तो will he talk politely with her. तो ये एक इनफॉर्मल रिक्वेस्ट है कि भाई उससे प्यार से बात करो, will you talk politely with her. तो यहाँ पे क्या आ गया, will, एंड क्वेश्चन मार्क इसलिए क्योंकि इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। Next, will you bring some headache medicine for me. भाई मदर की तबीयत खराब हो रही है तो उसने उसने क्या बोला अपने बेटे को, will you bring some headache medicine for me, कि बेटा मेरे लिए कुछ सरदर्द की तबीयत की सरदर्द की जो दवाइयाँ हैं कुछ ले आओगे मेरे लिए। तो क्योंकि मदर ने अपने बेटे से बोला है, ऐसा हमने गेस कर लिया है, फादर भी हो सकता है अपने बेटे से बोल सकता है, कोई भी बोल सकता है। तो क्योंकि अपनी मदर ने अपने बेटे से बोला है, इनफॉर्मल रिलेशन है, तो यहाँ पर हमने क्या लगा दिया, will. और क्योंकि वो रिक्वेस्ट कर रही है तो इसलिए will लगाया। एंड ये एक इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, कैसे पता चल रहा है, क्योंकि लास्ट में क्वेश्चन मार्क है और मॉडल वर्ब यहाँ पर सब्जेक्ट के पहले है। ओके, नेक्स्ट कंडीशन थ्रेट, यानी जब हम किसी को कोई धमकी देते हैं, तो जब हम किसी को धमकी देते हैं वहां पर हम will use करते हैं। अब धमकी कौन देगा, या तो मैं दूंगी या तो हम सब मिलके, यानी वी, हम सब मिलके किसी सामने वाले को धमकी देंगे। यस, तो जब आई और वी की बात होगी तभी वहां पर will use होगा थ्रेट के कंडीशन में। यानी I will sue you, I will मतलब मैं तुम्हारे ऊपर केस कर दूंगी, I will put you in the jail, we will kill you. जब हम किसी को धमकी दे रहे हैं किसी चीज़ की या फिर कोई थ्रेट कर रहे हैं, किसी को डरा रहे हैं, धमका रहे हैं, तब उस केस में सिर्फ आई और वी के साथ ही होगा। यानी यहाँ पर बात हो रही है सिर्फ फर्स्ट पर्सन की, यहाँ पर सेकंड पर्सन की बात नहीं हो रही। यानी यू, यू सेकंड पर्सन होता है, ही, she, it, दे, ये चार वर्ड्स आपके थर्ड पर्सन में आते हैं। तो यहाँ second person and third person के साथ थ्रेट के कंडीशन में will use नहीं होगा। या तो वो यूज़ होगा आई के साथ, या तो वो will हो, यूज़ होगा will के साथ। जैसे या तो वो यूज़ होगा I will और आगे जो भी थ्रेट है, धमकी है, या तो वो यूज़ होगा we will और आगे जो भी थ्रेट है, धमकी है। एग्जाम्पल देखते हैं, we will tell the teacher that you are cheating. हम टीचर को बता देंगे कि तुम चीटिंग कर रहे थे एग्जाम में। तो ये किसके साथ लगा है, ये वी के साथ ही will लगा है। और क्योंकि एक थ्रेट है, एक धमकी है, किसी ने किसी बच्चे को बोला है कि बता देंगे टीचर को कि एग्जाम में चीटिंग कर रहे हो, इसीलिए यहाँ पर लगा है will. Next, I will send you to jail, यानी मैं तुम्हें जेल भिजवा दूंगा। क्योंकि यहाँ पर किसी को जेल भिजवाने की बात हो रही है, थ्रेट है, धमकी है, तो आई के साथ ही यहाँ पर हमने लगाया है will. तो जब किसी को धमकी देने की बात हो रही है will के केस में, तो सिर्फ आई या वी यानी कि फर्स्ट पर्सन के साथ ही आपका will लगेगा। Okay, next, strong determination. Strong determination का मतलब क्या होता है, जब पक्का दृढ़ निश्चय वाली बात होती है, जब आपने पक्का ठान लिया, आपने दृढ़ निश्चय कर लिया कि मैं तो ये काम करूंगा या मैं ये काम करके रहूंगी, तब बात होती है स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन की, यानी कि पक्के दृढ़ निश्चय की। तब तो पक्के उस केस में will लगोगे, I will pass in this exam. आपने दृढ़ निश्चय बना लिया है कि मैं एग्जाम में पास होके दिखाऊंगा। यस, तो ये पक्का दृढ़ निश्चय यानी आपने स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन बनाई, और यहाँ इस केस में क्या लगेगा, will.
Will is used to express strong determination with I and we. Again यहाँ पर भी आई और वी यानी कि सिर्फ फर्स्ट पर्सन की बात हो रही है, यहाँ पे second person and third person की बात नहीं होगी। यानी यू जो कि सेकंड पर्सन है और ही, she, it, दे, ये सब चारों वर्ड्स मिला के जो कि आपका थर्ड पर्सन है, इन दोनों केसेस में स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन के केस में will नहीं लगेगा। सिर्फ आई और वी यानी फर्स्ट पर्सन के केस में ही आप क्या लगाएंगे, आप लगाएंगे will. For example, I will solve this question. आपने दृढ़ निश्चय कर लिया कि मैं ये क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाऊंगा या मैं ये क्वेश्चन सॉल्व करके दिखा के ही रहूंगी, तो I will solve this question. तो यहाँ पे आई है, यस, क्योंकि स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन के केस में आई और वी लगता है, आई है और स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन इसलिए मैंने लगा दिया साथ में will. I will exercise daily. आपने पक्का खुद को पक्का वाला स्ट्रांगली डिटर्मिनेशन कर लिया है, यानी डिटर्मिनेशन आपने रख ली है और आपने पक्के से ये सोच लिया है कि भैया मैं तो अब डेली एक्सरसाइज करूँगा या अब तो मैं डेली पक्के से एक्सरसाइज करूँगी। तो आपने खुद को बहुत स्ट्रांगली मोटिवेट कर लिया कि मैं तो ये करके दिखाऊंगा या करके दिखाऊंगी। तो क्योंकि यहाँ पर ये स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन की बात हो रही है एंड I लगा है, इसलिए मैंने लगा दिया वहाँ पर will. We will learn French in six months. हम सब मिलके फ्रेंच जो लैंग्वेज है वो छः महीने में सीख के ही रहेंगे, यानी छः महीने में हम लोग फ्रेंच सीख के ही रहेंगे। ये स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन है मेरी, दृढ़ निश्चय कर लिया मैंने कि छः महीने में ही हम लोग फ्रेंच लैंग्वेज सीख के ही रहेंगे। तो क्योंकि यहाँ पर स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन की बात हो रही है और यहाँ पर क्या हो रहा है, वी लग रहा है, फर्स्ट पर्सन की बात हो रही है, इसलिए मैंने यहाँ पे लगा दिया will. ओके, नेक्स्ट आता है कमांड। जब हम किसी को कोई ऑर्डर देते हैं बहुत फोर्स करके, ज़बरदस्ती, या किसी को कोई आदेश देते हैं, तब वहाँ पर will लगता है। तो will is use to give orders. जब हम किसी को ऑर्डर यानी कोई आदेश, कोई हुक्म देते हैं विथ फीलिंग ऑफ फोर्सफुलनेस, यानी जब हम किसी को आदेश दे रहे हैं और हुक्म दे रहे हैं और फोर्स कर रहे हैं कि नहीं तुम्हें तो ये करना ही पड़ेगा, फोर्स कर रहे हो कि नहीं करोगे ही, तब उस केस में लग जाता है will. For example, you will stay quiet now. अब बच्चा बहुत देर से उधम कर रहा है क्लास में, टीचर फुल त्रस्त हो गई है, पगला गई है, इसलिए टीचर ने बोला you will stay quiet now, यानी तुम अब बिल्कुल चुपचाप बैठोगे ही, तुम्हारे मुंह से एक आवाज नहीं निकलनी चाहिए। तो इस केस में यहाँ पे लग जाएगा will. This room will not be used for party. Mother आई घर में, मदर ने देखा कि बच्चे आ गए हैं पार्टी करने के लिए, सारे बच्चे बोल रहे हैं कि पार्टी करेंगे इस कमरे में। अभी अभी मदर ने सफाई करी है, तो मदर ने बोल दिया दिस रूम, मेरे घर का ये कमरा will not be used for party, party के लिए इस्तेमाल तुम लोग नहीं करोगे।
पक्की बात है, फोर्स कर दिया, माँ ने बोला पार्टी करके दिखाओ तुम लोग यहाँ पे, यहाँ पे पार्टी नहीं करोगे इस कमरे में तुम लोग। तो क्योंकि यहाँ पर will not लगा है तो ये एक नेगेटिव सेंटेंस है, इसीलिए यहाँ पर will के बाद नॉट लगा हुआ है। Okay, next, your friends will not come to the house. Mother ने बोल दिया भाई पूरी साफ सफाई कर ली है, तुम लोग हमेशा गंदगी करके चले जाते हो, इसलिए your friends will not come to the house, तुम्हारे दोस्त घर पे नहीं आएंगे। फोर्स करके मतलब दिखने नहीं चाहिए घर में, नहीं तो तुम भी घर के बाहर चले जाओगे। ओके, इसलिए यहाँ पे will not लगा दिया, नॉट इसीलिए क्योंकि ये एक नेगेटिव सेंटेंस है। ओके, अगर यहाँ पर your friends will come to the house होता तो भी वो सही होता, एक पॉजिटिव सेंटेंस होता। ओके ओके, यहाँ पर हमारा will जो हमारा मॉडल वर्ब है वो खत्म होता है और उसके बाद हमारा सारे modal verbs में वर्ब्स में से एक जो नया मॉडल वर्ब है would, वो हम डिस्कस करेंगे। तो आइए would को डिस्कस करते हैं। इसमें भी स्ट्रक्चर ऑफ सेंटेंस होता है, तीन तरीके के sentence, positive, negative and interrogative. देखते हैं तीनों सेंटेंसेस में would कहाँ बैठता है। सेम will वाला ही रूल लगेगा, पहले सब्जेक्ट आएगा, फिर मॉडल वर्ब, मैंने लगा दिया would क्योंकि would की बात हो रही है, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है एंड then object. फिर अगेन नेगेटिव सेंटेंस की बात आती है, सब्जेक्ट आता है, would आएगा एंड फिर आ जाएगा नॉट, क्योंकि ये एक नेगेटिव सेंटेंस है तो would not, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म एंड then आएगा ऑब्जेक्ट। फिर बात आती है इंटेरोगेटिव सेंटेंस यानी क्वेश्चन वाले सेंटेंसेस में, तो उसके लास्ट में कंपलसरीली क्वेश्चन मार्क लगेगा। एंड क्योंकि इंटेरोगेटिव सेंटेंस है तो मॉडल वर्ब सब्जेक्ट के पहले शिफ्ट हो जाता है, तो आ जाएगा would पहले, फिर आएगा सब्जेक्ट, वर्ब का first form, object and question mark. अब इन तीन तरीके के स्ट्रक्चर ऑफ सेंटेंस आपने देख लिया। अब कैसे would का यूज करते हैं और उसकी क्या सारी उसकी क्वालिटीज हैं, कंडीशंस हैं, वो सब देखते हैं। तो would is the past of will. भाई पहली चीज तो आप समझ लो कि would जो है will का पास्ट टेंस है। जैसे कैन का पास्ट टेंस होता है could, मे का पास्ट टेंस होता है माइट, है ना, हम हमने पढ़ा ही हुआ है ये सब पिछली वाले वीडियो में। वैसे ही will का पास्ट टेंस होता है would, यानी जब भी कोई will की बात हो रही है लेकिन पास्ट में यानी भूतकाल की बात हो रही है, जो पिछला बीत चुका है, तब आप लगाएंगे would. And as a modal verb, यानी would के भी दो यूजेस हैं। पहला कि would will के पास्ट टेंस की तरह काम करता है, और ज़रूरी नहीं कि would हमेशा एज अ पास्ट टेंस ही काम करे, क्योंकि उसका दूसरा काम क्या है कि वो एक इंडिविजुअली मॉडल वर्ब की तरह भी काम करता है। देख लेते हैं किस किस क्या क्या इसके पूरे कंडीशन है। पहला है पास्ट ऑफ will. जब भी will के केस में आपको कुछ पास्ट में बात करनी है तो आप लगाएंगे would. Habitual past behaviour, पास्ट में पहले आपकी कोई हैबिट, कोई आदत रही होगी, जैसा आपका कोई बिहेवियर रहा होगा, उस केस में आप Would लगाएंगे। यानी I would go to temple when I was in school, यानी कि मैं टेम्पल जाया जाता था जब मैं स्कूल में था। यानी पास्ट में आपकी आदत थी टेम्पल जाने की, पहले की बात है, और ये हैबिचुअल थी, आपकी आदत थी टेम्पल यानी मंदिर जाने की, तो आपने उस केस में क्या लगा दिया, Would. फिर आता है प्रेफरेंस। प्रेफरेंस यानी दो चीज़ों में से जब आप किसी एक चीज़ को चूज़ करते हो, यानी उस एक चीज़ को प्रेफरेंस दे रहे हो, उसको उसको आप चूज़ कर रहे हो, तो इस केस में भी हम लगाते हैं Would. यानी I would not choose this but I would I will choose this. जब दो चीज़ों में किसी एक को प्रेफरेंस दे रहे हो, यानी एक को महत्व दे रहे हो, एक को वैल्यू दे रहे हो, उस एक पर्टिकुलर चीज़ को आप चूज कर रहे हो, तब उस केस में क्या लगता है, Would. फिर बात आती है हमारी इमेजिनरी सिचुएशंस या अनरियल सिचुएशंस। कोई ऐसी सिचुएशन जो इमेजिनरी है, यानी रियलिटी में ऐसी सिचुएशंस एग्जिस्ट ही नहीं करती है, काल्पनिक है, ये अनरियल सिचुएशंस होती हैं, उन केसेस में भी Would लगता है। I would fly if I have wings, अगर मेरे पास पंख होंगे तो मैं उड़ूंगी, I would fly. तो ये एक इमेजिनरी सिचुएशन है भाई, ये रियल सिचुएशन है ही नहीं, पंख तो मेरे पास हो ही नहीं सकते ऑब्वियसली। तो इन कंडीशंस में, इन लाइंस में या इन स्टेटमेंट्स में हम क्या लगाते हैं, Would. पोलाइट रिक्वेस्ट, जब हम बहुत पोलाइटली प्यार से किसी को रिक्वेस्ट कर रहे हैं, will के कंडीशन में जब हमें बात करनी रहेगी और पास्ट की बात हो रही है तो हम Would लगा देंगे। उस केस में जब हमें पोलाइटली किसी को रिक्वेस्ट करनी है, किसी से निवेदन करना है किसी चीज़ का, तब हम लगाएंगे Would. कंडीशनल्स, कंडीशनल्स यानी आपने कंडीशन लगा दी किसी सिचुएशन में कि okay I would come with you if you buy me a dress, मैं तुम्हारे साथ आऊंगी अगर तुम मुझे ड्रेस खरीद के दे दो। ओके, तो इफ यानी अगर आपने कंडीशन लगा दी, तो अगर कोई कंडीशनल सेंटेंसेस हैं तो वहां पर आपका क्या लगेगा, Would. अब हर एक कंडीशन को हम सेपरेटली डिटेल में देखते हैं। सबसे पहले आता है पास्ट ऑफ will, कि Would को हम will के पास्ट टेंस की तरह कैसे यूज करते हैं। तो would is used as past of will to express the actions that happen in the happened in the past. तो जो भी एक्शन, जो भी चीज़ें पास्ट में हुई हैं, यानी बीत चुकी हैं, हो चुकी हैं, तब उस केस में अगर will की बात हो रही है पास्ट में तो हम Would यूज करेंगे। For example, they promised they would help the poor. उन्होंने प्रॉमिस किया था कि वो गरीबों की मदद करेंगे, तो उन्होंने प्रॉमिस किया था, पास्ट की बात हो रही है ना, कैसे पता चल रहा है, क्योंकि वर्ड क्या आ रहा है, प्रॉमिस्ड। अगर वर्ड होता प्रेजेंट टेंस में तो प्रॉमिस बोलते, लेकिन प्रॉमिस्ड ईडी लग गया, ये पास्ट टेंस का वर्ड है, यानी इससे हमें समझ में आ रहा है कि पास्ट की बात हो रही है। तो उन्होंने प्रॉमिस किया था कि that they will help poor, कि वो लोग गरीबों की मदद करेंगे, तो यहाँ पे पास्ट की बात हो रही है, और क्योंकि will आ सकता था यहाँ पे अगर फ्यूचर की बात हो रही होती तो यहाँ पे लग जाएगा Would.
Next, when he was young he knew that he would become a doctor. जब वो छोटा था तो उसे पता था कि वो डॉक्टर बनेगा। तो when he was young, यहाँ पे was आ गया यानी पास्ट टेंस की बात आ गई, न्यू आ गया यानी पास्ट टेंस की बात आ गई। तो जब वो छोटा था उसे पता था कि वो एक डॉक्टर बनेगा। तो पास्ट की जब बात आ जाती है तो हम यहाँ पर क्या लगा देंगे, हम लगा देंगे would. Okay, next, habitual past behaviour, यानी कि जब कोई एक्शंस रेगुलरली पास्ट में हुआ करते थे, यानी जब हम पास्ट में पहले रेगुलरली कोई चीज़ करते थे, क्योंकि हम वही चीज़ रेगुलरली करते हैं जो हमारी हैबिट में होते हैं, यानी जो हमारी आदत होती है वो चीज़ हम रेगुलरली करते हैं। तो कोई चीज़ जो आप पहले रेगुलरली किया करते थे पास्ट में, अब नहीं करते हो, तब वो कोई सिचुएशन होगी तब वहाँ पर लगेगा would. For example, I would go to the temple daily when I was in school. जब मैं स्कूल में था, लिखा है ना वॉज, जब मैं स्कूल में था तो मैं डेली टेम्पल यानी मंदिर जाया करता था। तो आप डेली टेम्पल जाया करते थे पास्ट में, बचपन में जब आप स्कूल में थे, तो इस कंडीशन में क्या लग जाएगा, would, क्योंकि ये हैबिचुअल पास्ट बिहेवियर की बात हो रही है। Next, every summer we would visit my grandmother in Mumbai. Her summer में यानी हर गर्मियों की छुट्टियां जब आती थी तो हम कहाँ विजिट करते थे, कहाँ जाते थे, मेरी ग्रैंड मदर यानी मेरी दादी के घर मुंबई में। तो we would visit यानी बचपन की बात है कि हर गर्मियों की छुट्टियों में हम लोग दादी के घर मुंबई जाना करते थे, तो would आएगा क्योंकि पास्ट हैबिचुअल बिहेवियर की बात आ रही है। नेक्स्ट, इमेजिनरी सिचुएशन यानी जब कोई काल्पनिक सिचुएशन होती है, यानी जब ऐसी सिचुएशन कोई आ जाती है जो इमेजिनरी होती है किसी पर्सन के बारे में और रियल बिल्कुल भी नहीं होती, तब would लगता है। For example, she would get bored in the party. अब आपने पहले ही ये वो इमेजिन कर लिया, पहले ही ये कल्पना कर ली कि भाई ये तो पार्टी में बोर हो जाएगी, अभी तो वो पार्टी में गई भी नहीं है, पार्टी में एंजॉय भी नहीं किया, देखी भी नहीं कि कैसी पार्टी है। आपने पहले ही एक अनुमान लगा दिया, आपने पहले ही इमेजिन कर लिया, भाई कल्पना कर ली कि ये तो पार्टी में बोर हो जाएगी। तो जब भी ऐसी सिचुएशंस होंगी तो वहाँ पे क्या लग जाएगा, would. The landlord would increase the rent. जो लैंडलॉर्ड है यानी जो मकान मालिक है वो रेंट यानी जो किराया है वो बढ़ा देगा मकान का, इंक्रीज कर देगा। ना उसने अभी तक आपसे बोला कि वो इंक्रीज करेगा, ना उसकी शक्ल से आपको ऐसा लग रहा है, ना वो आपसे चिल्लाया, ना वो आपसे लड़ा, आपने बस एक कल्पना कर ली, एक इमेजिन कर लिया कि भैया लैंडलॉर्ड तो भैया रेंट बढ़ा देगा, बढ़ाया है नहीं, आपने बस अनरियल सिचुएशन है, आपने इमेजिन कर लिया। तो जब आपने इमेजिन कर लिया जो चीज़ हुई भी नहीं है अभी तक, तब उस कंडीशन में लगेगा would. Okay, नेक्स्ट, प्रेफरेंस। प्रेफरेंस यानी जब भी हमको प्रेफरेंस यूज़ करना है तो हम वहाँ पर Would लगाएंगे। यानी प्रेफरेंस यानी जब दो चीज़ों में कोई चॉइस की बात आएगी, यानी दो चीज़ों में आपको किसी एक चीज़ को चूज़ करना है, उसे एक चीज़ को प्रेफर करना है, उसी को प्रेफरेंस देनी है, उसी को वैल्यू देनी है, तब उस कंडीशन में हम लगाते हैं would. For example, I would like to have tea not coffee. आपने बता दिया कि टी और कॉफ़ी दो चीज़ें हैं, इसमें से आपने एक को प्रेफरेंस दी कि आपको चाय पीना आप प्रेफर करोगे, चाय पीना पसंद है आपको, कॉफ़ी आपको नहीं पीनी। तो दो चीज़ों में से आपने एक को प्रेफर किया, एक को महत्व दिया, तो इस कंडीशन में आपने क्या लगा दिया, would. She would go for the black colour of carpet rather than blue. Carpet यानी जो नीचे आप बिछाते हो, घरों में हम कार्पेट्स बिछाते हैं, कालीन बिछाते हैं, उनको हम कार्पेट कहते हैं। तो बता दें कि शी यानी जो वो लड़की है वो ब्लैक कलर का कार्पेट प्रेफर करेगी अगर कंपेयर करें ब्लू से। तो दो चीज़ों में यहाँ पे प्रेफरेंस आ गई है, कारपेट का एक ब्लैक कलर और कारपेट का ब्लू कलर। तो ब्लू कलर और ब्लैक कलर में यहाँ पर क्या आ गई है, चॉइस आ गई है, जिसमें से वो किसको प्रेफर कर रही है, किसको वैल्यू दे रही है, ब्लैक कलर को, कि वो तो ब्लैक कलर पे जाएगी। तो इस कंडीशन में हम क्या लगाएंगे, would. Next, Seema would like to talk over phone rather on chat. भाई सीमा फ़ोन पर बात करना ज़्यादा प्रेफर करेगी, उसको ज़्यादा फ़ोन पर बात करना, चिट चैट करना पसंद है, ना कि चैट करेगी, यानी व्हाट्सएप पे चैटिंग नहीं करेगी, उसके हाथ दुखते हैं चैट कर करके, टाइप कर करके। यस, तो दो चीज़ों की बात हो रही है, टॉक ओवर फ़ोन कि फ़ोन पे बैठ के आप बड़बड़ करो, और दूसरी चीज़ चैट करो टाइप कर करके। तो दो चॉइस आ गई है, इनमें से आप वो किसको चूज़ कर रही है कि टॉक ओवर फ़ोन, मैं तो फ़ोन पे बात करूंगी, मैं चैटिंग नहीं करूंगी। तो इन दो चीज़ों में से किसको प्रेफरेंस मिली, टॉक ओवर फ़ोन को। तो इस कंडीशन में क्या लग जाएगा, इस कंडीशन में लगेगा Would. ठीक है। नेक्स्ट, पोलाइट रिक्वेस्ट, यानी जब आप बहुत पोलाइटली, बहुत प्यार से रिक्वेस्ट कर रहे हो, यानी किसी से निवेदन कर रहे हो, कुछ मांग रहे हो रिक्वेस्ट करके, तब उस कंडीशन में हम लगाएंगे would. For example, would you mind sharing the book. आपने बहुत प्यार से पोलाइटली रिक्वेस्ट करी कि आप, आप Would you mind, यानी आपको बुरा तो नहीं लगेगा अगर आप अपनी बुक मेरे साथ शेयर करेंगे। तो इस कंडीशन में आपने क्या लगा दिया, Would, एंड क्वेश्चन मार्क लगा, यानी कि इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। Next, would you answer the call please. भैया आपका फ़ोन आ रहा है, बज रहा है, तो आप बहुत पोलाइटली उनको रिक्वेस्ट कर रहे हो, would you answer the call please, कि आप वो फ़ोन उठा लोगे, आंसर करो, बात करके देखो कौन है। यस, तो पोलाइट रिक्वेस्ट थी ये, इसलिए आपने Would लगाया एंड ये क्वेश्चन मार्क लगा है, that means ये एक इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। ओके, नेक्स्ट, कंडीशनल्स। कंडीशनल्स यानी जब हम कंडीशन लगा देते हैं, यानी अगर जब कोई भी सिचुएशन किसी कंडीशन पर बेस्ड है, यानी निर्भर है, यानी अगर लगा दिया आपने वहाँ पे, लगा दिया आपने इफ़, कि अगर ऐसा करोगे तो मैं ऐसा कर दूंगी, या अगर ऐसा किया तो ठीक है मैं फिर आपका ये काम कर दूंगी। तो इन कंडीशंस में या इन केसेस में हम लगाते हैं Would. एग्जाम्पल देखते हैं। If he lost his job he would have no money to buy a house. अगर उसने अपनी नौकरी खो दी, जॉब खो दिया, लॉस्ट कर दिया, तो उसके पास पैसे नहीं होंगे घर खरीदने के। तो he would have no money to buy a house, उसके पास पैसे नहीं होंगे घर खरीदने के, इफ अगर ही लॉस्ट his job, अगर नौकरी खो दी तो। तो कंडीशन बता दी कि घर खरीदने के पैसे नहीं होंगे इफ, यानी अगर नौकरी खो दी तो। तो इस कंडीशन में हम क्या लगाते हैं, हम लगाते हैं would. Okay, next, you would like him after you meet, तुम उस लड़के को पसंद करोगी आफ्टर you meet, कब? पर जब पहले उससे जब तुम मिल लोगी तब। तो आपने बता दिया उनको कि तुम उस लड़के को पसंद करोगी, कब? आफ्टर you meet, जब तुम उससे मिल लोगी। एक बार जब तुम उससे मिल लोगी तुम्हें पता चल जाएगा कि लड़का कितना अच्छा है, तो तुम डेफिनेटली उस लड़के को पसंद करोगी। तो you would like him, when would you like him? After you meet. तो जब मिल लोगी, मिलने के बाद तुम उसे पसंद करोगी। तो इन कंडीशंस में हम क्या लगाते हैं, हम लगाते हैं Would. ठीक है, तो यहाँ पर हमारा जो Would है मॉडल वर्ब वो खत्म होता है। एंड आज का इस वीडियो का जो लास्ट मॉडल वर्ब है Ought to, हम वो अब स्टार्ट करेंगे। Ought to देखते हैं, Ought to क्या होता है। Ought modal verb is an exception to the rule of modal verbs. यानी जब हमने मॉडल वर्ब के रूल्स पढ़े थे हमारी फर्स्ट वाली इंट्रोडक्शन टू modal verbs वाले वीडियो में, तो हमने ये पढ़ा था कि मॉडल वर्ब जब भी आएगा उसके बाद में कभी भी टू नहीं आएगा। यानी सेंटेंस का स्ट्रक्चर ये रहेगा कि सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, एक पॉजिटिव सेंटेंस की बात कर रही हूँ मैं, सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, उसके बाद आएगा आपका मॉडल वर्ब यानी एमवी, फिर आएगा आपका एक्शन वर्ब यानी कि आपका कह सकते हैं वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, और फिर आएगा आपका ऑब्जेक्ट। यही रूल बताया था हमने। रूल ये था कि मॉडल वर्ब के बाद और एक्शन वर्ब के पहले, यानी मॉडल वर्ब और एक्शन वर्ब के बीच में यहाँ पर कभी भी टू यानी कोई इन्फिनेटिव नहीं आएगा। यही रूल था, यानी एक्शन वर्ब के पहले कभी भी टू नहीं आएगा। लेकिन ये जो Ought to modal verb है ये एक एक्सेप्शन है, यानी ये हटके है, इसको ये परमिशन मिली हुई है कि जो ऑट मॉडल वर्ब है इसके बाद आप टू लगा दो, तो ये पूरा बन के क्या मिल मिलके क्या पूरा बनता है, ought to. It uses to after it, यानी जो ऑट मॉडल वर्ब है वो अपने बाद क्या यूज कर रहा है, अपने बाद यूज कर रहा है टू, तो वो क्या बन जाएगा Ought to, जो कि सही है, ये एक्सेप्शन है। Okay, so ought is written as ought to, इसीलिए ऑट को हम Ought to लिखते हैं। यानी मान लीजिए यहाँ पर मॉडल वर्ब ऑट है, और रूल के हिसाब से यहाँ पर टू नहीं आना चाहिए, लेकिन ऑट को परमिशन मिली है कि आप अपने बाद टू लगा दो, फिर भले बाद में आपका कोई एक्शन वर्ब आ जाए। तो ऑट को परमिशन मिली हुई है कि अपने बाद टू लगा लो, तो वो बन गया Ought to. ओके, तो ये चीज़ हमें समझ में आ गई। आगे बढ़ते हैं स्ट्रक्चर ऑफ सेंटेंस। यहाँ पर भी वही स्ट्रक्चर चलेगा, पॉजिटिव नेगेटिव इंटेरोगेटिव, आएगा सब्जेक्ट, Ought to, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ऑब्जेक्ट, वही चीज़, कुछ चेंजेस नहीं। नेगेटिव सेंटेंस में सब्जेक्ट, ऑट, फिर यहाँ पर ऑट के बाद आ जाएगा नॉट और फिर आएगा टू। यस, यहाँ पे एक नेगेटिव सेंटेंस में मैं स्टार लगा देती हूँ कि यहाँ पर आप Ought to के केस में ध्यान रखिएगा कि सब्जेक्ट आएगा, ऑट आएगा, नॉट आएगा, फिर आएगा टू, फिर वही सेम चीज वर्ब का फर्स्ट फॉर्म एंड ऑब्जेक्ट। लेकिन यहाँ पर Ought to के बीच में नॉट आएगा नेगेटिव सेंटेंस के केस में। फिर बात करते हैं हम इंटेरोगेटिव सेंटेंस में। ये भी मैंने आपको बताया था कि Ought to यानी कोई भी मॉडल वर्ब सब्जेक्ट के पहले शिफ्ट हो जाता है, लेकिन यहाँ पर वो अपने टू को छोड़ के अकेला ही शिफ्ट होगा। तो यहाँ पे जब सब्जेक्ट के पहले जब शिफ्ट होगा जब मॉडल वर्ब, तो अकेला ऑट शिफ्ट होगा, फिर आएगा सब्जेक्ट, फिर आ जाएगा टू। टू जहाँ था वो वहीं रहेगा, सिर्फ ऑट अपना शिफ्ट होएगा, आ जाएगा मॉडल वर्ब का first form and then object, and very importantly last में क्वेश्चन मार्क, क्योंकि एक इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, क्वेश्चन मार्क नहीं लगेगा, मार्क्स कटेंगे। ओके, अब ऑट का मतलब क्या होता है? ऑट का मतलब होता है should, यानी आप Ought to बोल लो या should बोल लो, एक ही बात है, बिल्कुल सेम टू सेम, बिल्कुल सेम हम सेम, इसमें कोई चेंजेस नहीं है। या आप Ought to बोल दो या आप should बोल दो, एक ही बात है। ओके, और इसमें कोई भी, इसमें कोई डिफरेंस नहीं है, बहुत इजी है। तो ought is use to express, ought हम कहाँ कहाँ यूज करते हैं? सिर्फ तीन कंडीशंस में। पहली मॉरल ऑब्लिगेशंस, मॉरल ऑब्लिगेशंस यानी जो चीज़ें इंसानियत के तौर पे ज़रूरी है हम लोगों के लिए करना, उस केस में हम लगाएंगे Ought to. ऑब्लिगेशन जो वर्ड होता है इसका मतलब होता है ड्यूटी, यानी आपका कोई कर्तव्य। तो जो चीज़ों में इंसानियत है, यानी जो हम फॉर एग्जांपल देश के वासियों को, यानी सिटीजन्स को, इंडिया के सिटीजन्स को जो चीज़ करना ज़रूरी है, जो हमारा ड्यूटी है, जो हमारा कर्तव्य है, जो हमें करना जब ज़रूरी हो जाता है किसी चीज़ को, तब जब हमारे मॉरल ऑब्लिगेशंस यानी हमारी अच्छाई हमारे सामने आ जाती है, इंसानियत के नाते जब हम कोई चीज़ करते हैं, उस केस में लगाते हैं हम Ought to. दूसरी होती है desire for something to happen. जब हमारी कोई डिज़ायर, हमारी कोई इच्छा होती है कि कोई बढ़िया चीज़ हो जाए, कोई बढ़िया चीज़ हो जाए, हमारी इच्छा है कि कोई अच्छी चीज़ हो जाए, डिज़ायर है कि कोई चीज़ हो जाए, तब हम लगाते हैं Ought to. और फिर आखिरी में आता है एडवाइस, यानी जब आप किसी को कोई सलाह देते हो, जब आप किसी को कोई राय देते हो और इस तरीके से राय देते हो कि आपको मेरी बात ज़रूर से माननी चाहिए क्योंकि मेरी सलाह बहुत सही है और आपके फ़ायदे की है, तो उस केस में हम लगाते हैं Ought to. ओके, हर कंडीशन को सेपरेटली देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मॉरल ऑब्लिगेशन की।
Ought to is used to express moral duty और रिस्पॉन्सिबिलिटी। मॉरली यानी कि जो हमारी वैल्यूज़ हैं, जो हमारे नैतिक कर्तव्य हैं, जब हमारे ड्यूटीज़ की बात आ जाती है, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, हमारे कर्तव्यों की जब बात आ जाती है कि इंसानियत के नाते हमारी ड्यूटी है, हमें तो ये करना ही है, उस केस में हम लगाते हैं ought to. For example, we ought to respect our parents, यानी कि हमें हमारे पेरेंट्स की रिस्पेक्ट कंपलसरीली करनी चाहिए। ये हमारी मॉरल ड्यूटी, हमारा कर्तव्य है अपने माँ बाप की रिस्पेक्ट करना। यस, तो इस केस में हम क्या लगाएंगे, ought to. Next, every citizen ought to follow the rules. Her citizen यानी देश के हर नागरिक को सारे रूल्स यानी कायदे कानून फॉलो कंपलसरीली करने चाहिए। जब कंपलसरीली कोई चीज़ आपको करनी चाहिए तो तब क्या लगता है, ought to. You ought not to smoke in school, यानी you are not allowed to smoke in the school. क्योंकि यहाँ पर ought not to लिखा है, यानी कि ये एक नेगेटिव सेंटेंस है कि आपको स्कूल में स्मोक करना यानी सिगरेट पीना, धूम्रपान करना अलाउड नहीं है। तो ये एक मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी, एक मॉरल ड्यूटी, एक मॉरल ऑब्लिगेशन है हमारा कि हमें फॉलो करना ही है ये रूल कि स्कूल में आप स्मोक नहीं कर सकते। वैसे तो स्मोक कभी भी किसी को कहीं पर भी नहीं जीवन में पूरे करना चाहिए, लेकिन क्योंकि अगर ये रूल बनाया है तो यहाँ पर उसको फॉलो करना है। तो यहाँ पे ऑट not to आएगा। आप देख सकते हैं कि ऑट जब ये नेगेटिव सेंटेंस होता है तो ऑट और टू के बीच में यहाँ पे नॉट आ जाता है और इसी तरीके से आपको लिखना है। ठीक, next condition, desire for something to happen. जब हम किसी के लिए कुछ डिजायर करते हैं, कुछ इच्छा करते हैं, what is desired from someone, यानी जब कोई हमारे लिए कोई इच्छा जाहिर कर रहा है या हम किसी के लिए कोई डिजायर, कोई इच्छा जाहिर कर रहे हैं, तो उस कंडीशन में हम ऑट टू लगाते हैं। For example, we ought to eat lots of fruits and vegetables every day, यानी हमने हमारे लिए इच्छा प्रदान करी, हमने हमारे लिए इच्छा यानी कि एक डिज़ायर प्रकट की कि हमें बहुत सारे फल और सब्जियां हर रोज़ खाने चाहिए। ये इच्छा है, हम खाते नहीं हैं, हम बिल्कुल हेल्दी लाइफस्टाइल नहीं जीते, लेकिन ये मेरी डिज़ायर है, ये मेरी इच्छा है कि we ought to eat lots of fruits and vegetables, यानी we should eat lots of fruits and vegetables every day. तो इस कंडीशन में हम ऑट टू लगाएंगे। Next, he ought to apologise for his mistake. Apologise का मतलब होता है किसी से माफ़ी मांगना क्योंकि आपने गलती करी है। यस, तो वो लड़का यानी ही की बात हो रही है, he ought to apologise for his mistake, कि उस लड़के को अपनी मिस्टेक, अपनी गलती के लिए अपोलोजाइज करना ही चाहिए, यानी माफ़ी मांगनी ही चाहिए उसको। यस, तो ये उसकी सामने वाले की इच्छा है कि उसको माफ़ी मांगनी ही चाहिए क्योंकि उसकी गलती है। तो क्योंकि उसकी इच्छा है, डिज़ायर है, तो इस कंडीशन में आप लगाएंगे ought to.
ओके, नेक्स्ट कंडीशन देखते हैं which is advice, यानी जब आप किसी को कोई एडवाइस दे रहे हो, पक्की वाली एडवाइस कि आपको मेरी सलाह माननी ही चाहिए क्योंकि मेरी सलाह बहुत सही है और आपके फ़ायदे की है, तो उस कंडीशन में आप लगाते हो ऑट टू। एग्जाम्पल्स देखते हैं। You ought to exercise daily, यानी आपको डेली एक्सरसाइज करनी ही चाहिए, ये मेरी सलाह है आपके लिए, क्योंकि आप बहुत फूलते जा रहे हैं, आप बहुत मोटे होते जा रहे हो, इसलिए डेली एक्सरसाइज आपको करनी ही चाहिए फिट रहने के लिए। तो इस कंडीशन में क्योंकि आपने सलाह दी, आप लगाएंगे ought to. Next, you oughtn't to memorise the concept, it's better to understand it. अब ऑट नॉट टू, जब भी हम नेगेटिव सेंटेंस लिखते हैं तो बीच में आप क्या देखेंगे, ऑट नॉट टू। अगर इसकी जगह आपने ये देख लिया ऑटेंट, तो वो एक ही बात है, वो सेम बात है, यानी आप ऑट नॉट टू लिख दो वो भी सही है, या ऑटेंट लिख दो ऑट नॉट टू की जगह तो वो भी सही है, यानी नॉट का एन या लगा दो, ओ हटा के अपॉस्ट्रोफी टी कर दो तो वो भी सही है। यानी ऑट नॉट टू अगर आप लिख रहे हो नेगेटिव सेंटेंस में या ऑटेंट लिख रहे हो तो वो भी सही है, गलत नहीं है, दोनों एक ही बात है। तो he oughtn't be to memorise the, sorry oughtn't to, oughtn't to, हम तो इसको हमने ज्वाइन करके ऑट नॉट को हमने ऑटेंट कर दिया और टू लगा दिया, क्योंकि ऑट नॉट टू भी तो आएगा, टू को हम नहीं भूल सकते। तो अगर आपने ऑट नॉट टू लिखा है या ऑटेंट टू लिखा है, दोनों ही सही है नेगेटिव केस में। ओके, तो he oughtn't to memorise the concept, it's better to understand it. उस लड़के को कॉन्सेप्ट को मेमोराइज करने की ज़रूरत नहीं है, यानी याद करने की ज़रूरत नहीं है। इससे बेटर तो ये है कि वो उसको अंडरस्टैंड कर ले अच्छे से, यानी समझ ले, समझ लो, रट्टा मारने की, याद करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये सलाह दे रहे हो आप किसी को कि बेटा रट्टा मत मारो, बेटर है कि आप अंडरस्टैंड कर लो, समझ लो, फिर आपको रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है। तो इस केस में आपने ऑटेंट टू लगा दिया है, यानी कि एक नेगेटिव modal verbs लगा दिया है, तो ये सेंटेंस भी सही है आपका। Next, she ought to book the tickets in advance. अगर आपको कहीं मूवी देखने जाना है तो आपको पहले से ही जो टिकट्स हैं, पहले से ही एडवांस में, एडवांस में यानी पहले से ही टिकट्स को बुक करनी पड़ेंगी, करनी ही पड़ेंगी, नहीं तो वहाँ पे जब जाओगे तो आपको नहीं मिलेंगे टिकट्स। तो जब आप किसी को एडवाइस दे रहे हो, सलाह दे रहे हो पक्की वाली कि करके ही जाना पहले से अपनी टिकट्स बुक, वरना वहाँ जाके पछताओगे। तो इस कंडीशन में आप क्या लगा दोगे, ऑट टू। ओके, तो यहाँ पे आपकी कंडीशंस खत्म होती हैं। एंड अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात आती है कि should can be used at the place of ought to. मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि आप ऑट टू यूज कर लो या उसकी जगह सीधे सीधे वर्ड यूज कर लो should, दोनों एक ही बात है। आप Ought to बोल दो या should बोल दो, एक ही बात है। यस, तो should can be used at the place of ought to, यानी Ought to की प्लेस पे, Ought to की जगह पर आप should use कर सकते हो। Ought to and should have similar meaning, क्योंकि Ought to और should का सिमिलर मीनिंग है, यानी दोनों का एक ही अर्थ है। जब आप कंपलसरीली कोई चीज़ करने की बात करते हो तब आप Ought to या should use करते हो। Should can be used in the place of ought to, इसीलिए should को यूज किया जा सकता है Ought to की प्लेस पर। Should is more commonly used than ought to. आज के ज़माने में हम Ought to ज़्यादा यूज़ नहीं करते, हम कॉमनली क्या यूज़ करते हैं, should. इसीलिए Ought to की जगह पर आप should भी यूज़ कर सकते हो। Should is more formal than ought to. जब आप बहुत फॉर्मेलिटी की बात कर रहे हो, यानी आपके सामने आपके टीचर हैं, आपके ऑफिस के बॉस हैं, कोई रिस्पेक्टेड पर्सन है, तो आप Ought to ना यूज़ करके should use करो, क्योंकि should ज़्यादा फॉर्मल है, should ज़्यादा रिस्पेक्टफुल है। ओके, एग्जाम्पल देख लेते हैं। There ought to be more parking space in this area, यानी इस एरिया में और ज़्यादा पार्किंग स्पेस होनी चाहिए। Ought to be यानी और ज़्यादा होनी चाहिए। अब यहाँ पे मैंने Ought to लगाया है, क्लियरली पूरा सेंटेंस सेम रखूँ और Ought to की जगह मैं should रख दूँ तो भी सही है। There should be more space park, more parking space in this area, एक ही बात है। सब कुछ पूरा सेंटेंस आप देखिए सेम है, बस Ought to की जगह मैंने should लगा दिया, एक ही बात है, चलेगा। Ought to की जगह should चलेगा। Next example, I ought to exercise more, यानी मुझे और एक्सरसाइज करनी चाहिए। तो Ought to की जगह मैंने क्या लगा दिया यहाँ पर, should, कि I should exercise more, कि मुझे और एक्सरसाइज करनी चाहिए। आप देखिए पूरा सेंटेंस सेम, बस Ought to की जगह मैंने क्या लगा दिया, should. सेम मीनिंग, कोई चेंज नहीं है, एक ही बात है। आप Ought to लगाओ, should लगाओ, एक ही बात है, ठीक है। तो Ought to की जगह should लगा सकते हैं क्योंकि should बहुत फॉर्मल है और कॉमनली यूज ज़्यादा होता है। Okay, and with this we come to the end of this session. I hope आपको modal verb will, would and ought to बहुत क्लियरली एंड बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। एंड आपको मेरा अगला वीडियो बिल्कुल देखना नहीं भूलना है, जिसमें मैं आपको क्लियरली सारे modal verbs and rules of modal verbs की सॉल्ड एक्सरसाइजेस करवाने वाली हूँ। And also do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel. तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक।